हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका aiza creation's में। और आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। आप इस सब्ज़ी को एक बार ज़रूर Try करें, उम्मीद है आपको बहुत अच्छी लगेंगी। तो चलिए इसे बनाने की शुरुआत करते हैं, जिसके लिए हमने यहाँ पे कुछ बॉयल एग और पोटैटो लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने मूंगफली ली है, उसे भून लिया है और उसके जितने भी छिलके थे वो सब निकाल लिए हैं। और यहाँ पर हम गरम मसाला लेंगे, जहाँ पे हम लौंग, ज़ीरा, हरी इलायची इन सब का यूज़ करेंगे। और आपको ग्रेवी अगर थिक चाहिए तो आप अदरक, लहसुन और जो प्याज होती है इनका एक बारीक पेस्ट बनाकर यूज़ करें। आपको ख़ुद फ़र्क दिखेगा कि जो ग्रेवी है वो कितनी थिक आती है और इसमें जो टेस्ट है वो भी अच्छा आता है। इसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने मूंगफली को बारीक पीस लिया है। आप मिक्सी में इसे अच्छी तरीके से पीस लें। और जो गरम मसाला हमने लिया था उसे भी पीस लिया है। और यहाँ पे अदरक, लहसुन और प्याज के पेस्ट भी बारीक कर लिया है। आपको देखिए इस तरह से पेस्ट को बारीक करना है। तो चलिए हमने यहाँ पे एक पैन गरम होने के लिए रख दिया था, उसमें एक चम्मच तेल डालकर उसके बाद यहाँ पर हम उसमें अदरक, लहसुन का जो पेस्ट है उसे डालेंगे और उसे अच्छी तरीके से भूनेंगे। ये प्रोसेस हमें दो से तीन मिनट के लिए करना है। आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पे इसे अच्छे से भून लिया है। इसके बाद अब यहाँ पे हम कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे, जहाँ पे हम half tablespoon turmeric powder, दो टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर ये जो गरम मसाला हमने पीस कर रखा था वो भी हम यहाँ पे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा-थोड़ा पैन को चिपक रहा है तो यहाँ पे आप थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स होने के बाद में हम यहाँ पे नमक ऐड करेंगे।
नमक आप आपके स्वाद अनुसार डालें। और देखिए यहाँ पे ये पूरी तरीके से पक चुका है क्योंकि तेल रिड्यूस होना शुरू हो चुका है। इसके बाद जो हमारी मूंगफली है जो हमने पीस कर रखी थी, अब इस स्टेज पर हम वो भी ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के लिए आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी का यूज़ भी कर सकते हो। आप देखिए यहाँ पे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कवर करके रख देंगे। अभी आप देख सकते हो कि हमारे जो फाइव मिनट है वो कंप्लीट हो चुके हैं। और देखिए पाँच मिनट के बाद जितना भी तेल था वो रिड्यूस होना स्टार्ट हो चुका है। इसका मतलब जो हमारी ग्रेवी है वो अच्छे से पक चुकी है। इसके बाद आप इसमें एक बार हिला लें, इसे मिक्स कर लें। और आपको जितना थिक ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हो। आपको ज़्यादा पतली चाहिए तो आप ज़्यादा पानी ऐड करें, पर यहाँ पे मैं मीडियम यूज़ करूँगी। और अब इसे हम एक उबाल आने तक हाई फ्लेम पर इसी तरह छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट में इसमें उबाल आ जाएगा। अब देखिए दो मिनट हो चुके हैं और इसमें ये उबाल आना शुरू हो चुका है। अब इस स्टेज पर आपने ये जो अंडे उबाल कर रखे थे, एक चाकू की मदद से आप उस अंडों में होल कर ले ताकि जितनी भी ग्रेवी है वो अंडों में अंदर तक चली जाए और हमारा जो अंडा है वो टेस्टी लगे। ऐसा हमें सभी अंडों को करना है। तो देखिए हमने यहाँ पे इसमें सब कुछ मिक्स कर दिया है। जो बॉईल किए हुए पोटैटोस थे वो भी हम यहाँ पे डाल देंगे और जो एग्स थे उसे भी हमने डाल दिया है और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर ले ताकि जितनी भी ग्रेवी है वो हमारे अंडों के अंदर तक चली जाए और जो हम अंडा खाए तो वो बहुत टेस्टी लगे।
अब आप इसे थोड़ी देर के लिए ढककर रख दें और इस स्टेज पर अगर लगे आपको कि नमक कम है तो आप डाल सकते हो। अब आप इसे थोड़ी देर के लिए कवर करके यूँ ही छोड़ दिए। यहाँ पे आपको मीडियम फ्लेम रखना है। आप देख सकते हो कि इसमें एक बॉयल भी आ चुका है और ये जो हमारी ग्रेवी है वो अच्छे से पक चुकी है। अब हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस यहाँ पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब आप देखिए ग्रेवी कितनी थिक है, ये ठंडी होने के बाद और भी थिक होंगी। और अब यहाँ पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और आप इसे यूं ही दो से तीन मिनट के लिए ढककर छोड़ दें। आप देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप हमारी ग्रेवी का कलर देख सकते हो कि कितना अच्छा आया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो हमारी इस रेसिपी को ज़रूर Try करें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका thank you.